इश्वर ने संसार को इतना प्यार किया कि उसने उसके लिए अपने एकलौते पुद्र को अर्पित कर दिया जिसे जो उसमें विश्वास करता है उसका सर्वनाश ना हो बल्कि अनन्त जीवन प्राप्त कर सके इश्वर का यह वचन हमें इश्वर यह प्रेम की और अग्रसर करता है हमारा सर्वनाश ना हो इसलिए इश्वर ने उस चूती को भीजा जो अंदकार को दूर भगाता है इश्वर की प्रेम की प्रकटता यही है कि इश्वर हमारे पापों हे तो कुरूस पर बलिदान हुआ यदि हम सच्चे रुदे से सोचे तो हम पाएंगे कि इश्वर का प्रेम वास्तों में कितना महान है हमें ये सोचने के लिए मजबूर कर रहा है कि क्या वास्तों में हमारा विश्वास कितना गहरा है क्या हम उसकी रक्षा करनी कारी को समझ पा रहे हैं या नहीं ये श्वर संसार की जोती है वह जोती में हमें पून रुप से विश्वास करना है